हिंदुस्तान के शेत बजार में इस समय सबसे ज़्यादा विदेशी तेल बिकरा है। आप सभी जानते हैं कि एक मलेशिया नाम का छोटा सा देश है। उस देश का एक तेल है जिसका नाम है पामोलीन तेल। वो पामोली तेल सबसे ज़्यादा भारत के बजार में हैं सबसे ज़्यादा। एक दो टन नहीं लाखों टन में हैं करोणों टन में हैं पामोलीन तेल जो भारत के शेत बजार में आ गया। अब पामोलीन तेल आके बिखने लगा अब पामोलीन तेल का भाव भारत में आके पढ़ता है 20-22 रुपई लीटर और शेतकरी समाज जो उत्पन करके तेल देता है वो है 40 रुपई लीटर अब भारत का शेतकरी सरसों का तेल करे 40 रुपई लीटर नारियल का तेल करे 60 तो सारे भारतवासी जो तेल बनाने वाले उद्योगपती हैं वो सब पामोलीन तेल धडले से लाखों-लाखों टनवे इंपोर्ट कर रहे हैं और उस पामोलीन तेल को भेड़ सेड़ करके मिलावट करके आपको बेच रहे हैं आप बाजार से डिबबबंद जितना भी तेल ल कि बेचा जा सकता, गेट करार और WTO के दवाऊ में अब कानून ऐसा है कि पाम तेल किसी भी तेल में मिला के बेचा जा सकता है. अब पाम तेल आ गया, वो वेजिटेबल ओईल के साथ मिला के बेचा जा जा रहा है. आप बाजार से तेल खरीद के लाते हैं किसी भी नाम का तेल खरीदो रिफाइंड तेल के नाम से और डबल रिफाइंड तेल के नाम से बाजार में जितना भी तेल मिल रहा है वो सब पामोलीन तेल है अब पामोलीन तेल हम खा रहे हैं शेतकरी समाज खा रहा है क्यों? क्योंकि शेतकरी समाज जो तिलहन पैदा करके बेचता था शेतकरी समाज जो सरसो का तेल पैदा करके देता था या नारियल का तेल उसको भाव नहीं है तो उन्होंने तिलहन पैदा करना कम कर दिया है तो भारत में तिलहन का छेतर फल भी लगाता रगटा चला जा रहा डाले पैदा करना कम कर दिया तिलहन पैदा करना कम कर दिया तेल का उत्पन इस देश में कम हो गया तो विदेशों से पाम तेल आकर बिखने लगा अब वो पाम तेल के दो दुश परिनाम है एक तो जो शेतकरी नारियल करते थे, जो शेतकरी तिल पैदा करते थे, जो शेतकरी सरसों पैदा करते थे, उनको नुकसान, दूसरा नुकसान देश के खाने वाले लोगों को, जो पाम तेल खाएगा, मैं आपको स्टाम पेपर पे लिखके देखा हूँ, देता हूँ, तुर से ज़्यादा ट्रांस फैट्स हैं सबसे ज़्यादा और ट्रांस फैट्स वो फैट्स हैं जो कभी भी बाडी में डिजॉल्व नहीं होते हैं किसी भी टेमपरेचर पर डिजॉल्व नहीं होते हैं और ट्रांस फैट्स जब बाडी में डिजॉल्व नहीं होते हैं तो फैट ब प्रेलेस का शिकार हो जाता है जब ट्रांसफेट्स बहुत बढ़ जाते हैं शरीर में तभी शरीर में ऐसे भहेंकर दुष्परिणाम होते हैं डाइबिटीज बढ़ती है हाइपरेटेंशन बढ़ता है जिसको बी-पी आप कहते हैं हर्ट अटेक आता है ब्रेन हैम्रेज हो जाता है ऐसे खतरनाक रोग जिन में शरीर का हमेशा के लिए बढ़ेंकर दुष्परणाम हो जाए या हमारे शरीर का बहेंकर नुकसान हो जाए ऐसे रोग भी सारे के सारे पाम तेल के दुष्परणाम ही है पाम तेल दुनिया में कोई नहीं खाता भारत को छोड़ कर मलेशि पाम तेल का जास्ती से जास्ती उपयोग होता है उद्योग धंदों में लेकिन वह पाम तेल गैट करार के बाद भारत में भैंकर पहमाने पर बेचा जा रहा है तेल का बजार पूरी तरह से अब विदेशियों के कब्जे में चला गया तो एक तरफ अपना शेत करी नुकसान पाता है दूसरी तरफ लोगों को भी तकलीफ आती है